मध्य प्रदेश 20 दिसंबर 2019 शुक्रवार। मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर। दोस्त, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज़ चैनल में और मैं हूं आपका होस्ट दोस्त कुलदीप पांडे। दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर के विषय में जो निकल के आ रही है दिनांक 20 दिसंबर 2019 शुक्रवार से। कौन कौन सी खबरें हैं और क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्य प्रदेश में सबसे प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। दर्शकों, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ऐसे लोगों तक शेयर करें। आइए बढ़ते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं पूरे अपडेट को विस्तार से। आइए शुरू करते हैं पहली बड़ी अपडेट खबर से जो निकल के आ रही है अतिथि विद्वानों से। अतिथि विद्वानों को आगामी तीन साल में नियमित कर देंगे उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी। दोस्तों, अस्थायी कर्मचारियों के आंदोलन में भाग लेकर उन्हें नियमितीकरण के सपने देकर देने वाले मंत्री जीतू पटवारी अब वचनबद्धता दोहराते हुए समय गुजारने की कोशिश कर रहे हैं। जीतू पटवारी ने कहा कि एक निर्धारित नीति नीति के तहत आने वाले तीन सालों में सभी अतिथि विद्वानों को नियमित कर दिया जाएगा। बताने बताने की सरकार लोक सेवा आयोग के माध्यम से आयोजित होने वाली भर्ती परीक्षा में अतिथि विद्वानों को बोनस अंक 20 देने की योजना बना चुकी है। समस्या यह है कि जो अतिथि विद्वान ओवर एज हो गए हैं उनका क्या होगा। उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में एक बार फिर इस मुद्दे पर प्रेस के सामने आए और उन्होंने स्पष्ट तो नहीं किया, परंतु उन्होंने यह जरूर कहा कि मेहमान अब मेजबान होंगे। अर्थात निकाल निकाला जा रहा था, अर्थ निकाला जा रहा था कि अतिथि विद्वानों की सेवा करते वही रहेंगे, लेकिन उनके पद नाम बदल दिए जाएंगे, जैसे कि शिवराज सिंह शासनकाल में कुछ अन्य पदों पर हुआ था। शिवराज सिंह ने शिक्षाकर्मियों का पद नाम बदलकर अध्यापक कर दिया था, लेकिन उन्हें नियमित नहीं किया था। बीएससी पास सहायक प्राध्यापकों को नियुक्ति क्यों दी गई? दोस्तों, शिक्षा पिछली सरकार ने अपने कार्यकाल में पंद्रह वर्षों में कोई नियमित नियुक्ति नहीं की। अतिथि विद्वानों की व्यवस्था पूर्णतः अस्थायी व्यवस्था होती है तथा यूजीसी भी इस इस प्रकार की व्यवस्था लंबे समय तक रखने के पक्ष में नहीं है। ये विद्यार्थियों के हित में है कि कॉलेजों में नियमित शिक्षक पदस्थ हों। जन जनप्रतिनिधियों की भी यही मांग लगातार हो रही है, मगर इन इन सब तथ्यों के बावजूद वर्षों तक अतिथि विद्वानों का भविष्य पूर्ववर्ती सरकार ने अंधकार में रखा है। अतः हमने लोक सेवा आयोग से चयनित तीन हजार एक सौ अड़तालीस अभ्यर्थियों को पदस्थ करने का निर्णय लिया है। यह उनका तथा विद्यार्थियों का उचित हक नहीं है, जिनमें से लगभग आठ सौ अतिथि विद्वान भी शामिल है। अतिथि विद्वानों को बोनस अंक देने, आयु सीमा में छूट भी देंगे देंगे लेकिन परीक्षा पास करनी होगी। दोस्तों, शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने कहा कि पिछली सरकार के गैर जिम्मेदार दाराना रवैये के कारण लगभग चार हजार नौ सौ अतिथि विद्वानों के भविष्य को अंधकार में रखा गया है और उनके नियमितीकरण की कोई प्रक्रिया नहीं की। कमलनाथ सरकार ने क्रिया क्रांतिकारी निर्णय लेते हुए इन्हें आगामी तीन वर्षों की परीक्षा में 20 अंकों का अधिभार तथा आयु सीमा से छूट देने का भी निर्णय लिया है। इससे सभी पात्र लगभग 2000 अतिथि विद्वानों को लोक सेवा आयोग के माध्यम से चयनित होने में सहायता होगी तथा बचे हुए अतिथि विद्वानों को भी वैधानिक चयनित परीक्षा में पास पात्र बनाने में सहयोग करना पड़ेगा। वचन पत्र में नियमित करने की नीति बनाने का वादा किया था। दोस्तों, शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने कहा कि वचन पत्र में यह उल्लेखित है कि अतिथि विद्वानों को रोस्टर के अनुसार नियमित करने की नीति बनाएंगे तथा पीएससी से चयनित न होने की स्थिति में उनको निकाला नहीं जाएगा। माननीय मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ जी की मंशा के अनुसार हम एक भी अतिथि विद्वान को बाहर नहीं निकालेंगे। इसके लिए हमने एक नीति जारी कर दी है। नवीन नियुक्तियों के कारण बाहर जा रहे अतिथि विद्वानों को पुनः कार्य पर रखने के लिए चॉइस फिलिंग की प्रक्रिया भी प्रारंभ हो गई है, जो 1 जनवरी 2020 से वे चॉइस फिलिंग भी करा सकते हैं। चॉइस फिलिंग के नाम पर अतिथि विद्वानों का तबादला होगा। दोस्तों, अतिथि विद्वानों से हमारी अपील है कि जहां विद्यार्थियों विद्यार्थियों को आवश्यकता है वहां अतिथि विद्वानों को जाना चाहिए। हमने निर्णय लिया है कि अब कोई भी नया अतिथि विद्वान नहीं रखा जाएगा, जो अभी काम कर रहे हैं उन्हें ही काम करने का अवसर मिलेगा। पूरी प्रक्रिया करने में तीन साल का समय लगेगा और तीन साल के समय में हम सभी को परमानेंट कर देंगे। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है। वन विभाग में कर्मचारियों का पे स्केल भी घटा दिया, हर कर्मचारी को 60 लाख का नुकसान। दोस्तों, मध्य प्रदेश वन विभाग के अधिकारी पूरे पूरे विभाग को शायद जंगल समझते हैं। मनमाने नियम और कानून लागू कर दिए जाते हैं। गजब देखिए, सारे देश में कर्मचारियों का पे स्केल बढ़ाया जा रहा है, लेकिन वन विभाग में घटा दिया गया, वह भी थोड़ा बहुत नहीं बल्कि चौंतीस हज़ार आठ सौ से घटाकर बीस हज़ार दो सौ, यानी एक कर्मचारी को अपने पूरे स्केल से साठ हज़ार का नुकसान हुआ है। यह करतूत किस सन के अफसर ने की है फिलहाल पता नहीं चला है, क्योंकि वर्तमान में पदस्थ सभी अधिकारियों उसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं। मामला क्या है तो उस मामले के बारे में आपको बता दें कि वन विभाग मध्य प्रदेश में पाँच सौ सत्तावन रिक्त पदों के लिए प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा 2016 में भर्ती परीक्षा का आयोजन किया गया था। इसी में अट्ठासी पद मानचित्रकारों के लिए भी थे। परीक्षा का आयोजन हुआ 30 जून 2016 को, रिजल्ट भी घोषित हुआ और साल के अंत में नियुक्तियां भी मिल गई। नवीन नियुक्तियां हुए सभी मानचित्रकारों को 5200 से 20200 प्लस 2400 ग्रेड पे दिया गया। सभी ने काम शुरू कर दिया। सब कुछ ठीक जा रहा था कि तभी नियुक्ति के दो साल बाद विभाग ने कुछ दस्तावेजों में पता चला कि वन विभाग में कार्यरत दूसरे सभी मानचित्रकारों के नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस और, और तीन हज़ार दो सौ ग्रेड पे मिल रहा है। बस यही से विवाद शुरू हो गया। सवाल किया जा रहा है कि एक ही पद के लिए दो अलग-अलग पे स्केल कैसे हो सकते हैं। वन विभाग के अधिकारियों के पास इन इसका कोई जवाब नहीं है। दोषी अधिकारियों को छुपाने के लिए सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई जानकारी भी उपलब्ध नहीं कराई जा रही है। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं तीसरी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है अतिथि विद्वानों से। अतिथि विद्वान सर मुंडवा का अनशन किया, ICU गए लेकिन मोर्चे पर डटे रहे। दोस्तों, कांग्रेस सरकार द्वारा विधानसभा चुनाव एवं पूर्व अतिथि विद्वानों को दिए, दिए गए नियमितीकरण के वचन पर कांग्रेस सरकार स्वयं घिरती नजर आ रही है। विपक्ष को विधानसभा सत्र के दौरान बैठे हुए बिठाए सरकार को घेरने का मौका मिल गया है। भोपाल स्थित शाहजहानी पार्क में प्रदेश के शासकीय महाविद्यालयों में कार्यरत अतिथि विद्वानों का धरना प्रदर्शन लगातार दसवें दिन भी जारी रहा। उल्लेखनीय है कि प्रदेश के कॉलोनियों, कॉलेजों में सहायक प्राध्यापकों की भर्ती किए जा, जाने से यह समस्या उत्पन्न हुई है। अतिथि विद्वान नियमितीकरण संघर्ष मोर्चा के संयोजकत्व डॉक्टर देवराज सिंह एवं डॉक्टर सुरजीत भदौरिया के अनुसार पूर्व में जिस पदों में पिछले 20 वर्षों से अतिथि विद्वानों कार्यरत करते थे, भर्ती होने से पूर्व पूरे प्रदेश में लगभग 2500 अतिथि विद्वानों को सेवा से फॉलन आउट करने करके बाहर कर दिया गया है, जिससे पूरे प्रदेश में भूचाल सा आ गया है और अतिथि विद्वानों ने भोपाल स्थित शाहजहानी पार्क में आंदोलन कर टेंट गाड़ कर अनशन प्रारंभ कर दिया है, जहां लगभग 10 दिन से चल रहा है। अतिथि विद्वानों के फॉलन आउट होने से उत्पन्न हुई है समस्याएं। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं चौथी बड़ी अपडेट खबर की जो निकल के आ रही है। ग्वालियर का गौरव घटेगा, क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय 2 माह में भोपाल शिफ्ट होगा। दोस्तों आपको बता दें, आजाद आज़ादी के बाद ग्वालियर रियासत के मध्य प्रदेश में शामिल हो करते समय यह सुनिश्चित किया गया था कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल होगी, लेकिन कुछ विभागों के मुख्यालय ग्वालियर में होंगे। इस तरह ग्वालियर का महत्व बरकरार रहेगा। लेकिन जब ग्वालियर का गौरव घटने लगा और घटने वाला है कांग्रेस की सरकार में, जबकि परिवहन मंत्रालय ज्योतिरादित्य सिंधिया के संपर्क मंत्री गोविंद सिंह राजपूत के पास है, लेकिन क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय को ग्वालियर से भोपाल शिफ्ट किया जा रहा है। आने वाले 60 दिनों में यह काम पूरा किया जाएगा, यानी 1 अप्रैल 2020 से ग्वालियर आरटीओ का हेडक्वार्टर नहीं रहेगा। नरेला विधायक विश्वास सारंग ने एक प्रश्न के उत्तर में राजस्व मंत्री श्री गोविंद राजपूत ने बताया कि आगामी 2 माह में क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय भोपाल नवीन भवन में शिफ्ट हो जाएगा। उन्होंने बताया कि क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय भोपाल के नवीन एकीकृत भवन के निर्माण हेतु राशि रुपए नौ दशमलव निन्यानवे करोड़ स्वीकृति की गई है एवं कार्यालय के नवीन भवन के अतिरिक्त कार्य तथा ड्रा, ड्राइविंग ट्रैक का निर्माण, फिटनेस ट्रैक का निर्माण, पार्किंग, कैंपस रोड का निर्माण, लाइटिंग और नेटवर्क एवं E P A B X एवं सड़क पर निर्माण के लिए राशि रुपए सात दशमलव चौंसठ करोड़ रुपए स्वीकृत की गई है। क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय भोपाल का निर्माण कार्य पूर्ण हो चुका है। शेष कार्य प्रारंभ किए गए हैं जो लगभग समाप्ति की ओर हैं। सभी कार्य पूर्ण होने न होने से के कारण कार्यालय की शिफ्टिंग नहीं हो सकती है। कार्यालय भवन के अतिरिक्त जो कार्य शेष बचे हैं उनको उक्त कार्य पूर्ण होते ही लगभग आगामी दो महीने में कार्यालय शिफ्ट की कार्यवाही प्रारंभ कर दी जाएगी। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं पांचवीं अंतिम बड़ी खबर के बारे में जो निकल कर आ रही है। मुख्यमंत्री कमलनाथ की टिप्पणी पर विधानसभा में हंगामा। दोस्तों, मध्य प्रदेश की विधानसभा में शीतकालीन सत्र के दौरान आज तीसरे दिन मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ की एक टिप्पणी पर हंगामा हो गया। किसानों को बोनस के मामले में मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ ने विपक्षी पार्टी भाजपा को टारगेट करते हुए कहा कि चलाने और सरकार चलाने में, कि चलने और सरकार चलाने में फ़र्क होता है। इसी के साथ कुछ शुरू हो गया हंगामे के चलते सदन की कार्यवाही दो बार स्थगित करनी पड़ी। किसानों को बोनस पर बात हो रही थी, बहस के बीच खड़े हो गए मुख्यमंत्री। दोस्तों, हुआ यह कि गुरुवार को विधानसभा की कार्यवाही में प्रश्नकाल के दौरान किसानों को दिए गए दिए जाने वाले बोनस को लेकर एक सवाल पूछा गया। इस सवाल पर राजस्व मंत्री श्री गोविंद राजपूत ने जो जवाब दिया उसे विपक्ष असंतुष्ट हो गया। उसने आरोप लगाया कि सरकार किसानों को एक सौ साठ रुपए का बोनस नहीं देना चाहती थी। हंगामा बढ़ा तो विपक्ष के सवालों का जवाब देने के लिए सीएम कमलनाथ खुद खड़े हुए और यहां तक कह दिया कि मुंह चलाने से, मुंह चलाने और सरकार चलाने में बहुत फर्क होता है। सीएम ने साफ कह दिया कि जब बीते साल किसानों को सरकार ने बोनस दिया था तो केंद्र सरकार ने सात लाख टन खरीदा, खरीदी घाटा दी थी। इस बार अलग बोनस देने देते देते तो पता नहीं क्या हालत हालत करती। सीएम ने विपक्ष को ही कटघरे में खड़ा करते हुए कहा कि एमपी में बीजेपी के अट्ठाईस सांसद हैं जो केंद्र के सामने एमपी के हित की बात क्यों नहीं रखते हैं। कमलनाथ के बयान पर शिवराज सिंह भड़के। दोस्तों, सीएम के जवाब से भड़के विपक्षी और से पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान और नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने मोर्चा संभाला। शिवराज ने कहा कि उन्होंने मुंह के नहीं चलाना चलाया, सरकार चलाई है। नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने कहा कि ये उनकी स्वतंत्रता पर आ, हमला है, हम यहाँ मूक वक्ता और श्रोता बनकर नहीं बैठ सकते। हंगामे के बाद सीएम कमलनाथ फिर खड़े हुए और कहा, मैंने किसी को व्यक्तिगत तौर पर टारगेट नहीं किया था, अगर आप बनना चाहते हैं तो मैं क्या करूं। आदि अधूरी जानकारी दे रहे थे मंत्री, इसलिए बहस शुरू हो गई। स्पीकर भी नाराज हो गए। गेहूं बोनस के मुद्दे पर सदन में जो कुछ हुआ उसे स्पीकर एनपी प्रजापति नाराज हो गए। स्पीकर ने अधिकारियों की कार्यशैली पर भी नाराजगी जाहिर की। दरअसल राजस्व मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने किसानों के मुद्दे पर जो जवाब दिया उसके आधी अधूरी जानकारी से न केवल विपक्ष बल्कि स्पीकर एन पी प्रजापति भी नाराज हो गए। स्पीकर ने आस, आसंदी से व्यवस्था दी कि प्रश्नकाल के दौरान पूछे जाने वाले सवालों को लेकर अधिकारी मंत्रियों को पूरी जानकारी के साथ ब्रीफ करें। स्पीकर की व्यवस्था के तहत कहा कि राजस्व मंत्री सवाल पूछने वाले विधायक देवेंद्र वर्मा को अधिकारियों से पूरी जानकारी लेने लेकर सूचित करें। दर्शकों, कुछ जानकारी जो हम आपके लेकर, लेकर आए थे मध्य प्रदेश की आज की ताज़ा खबर जो निकल के आ रही थी मध्य 20 दिसंबर 2019 शुक्रवार से। तो आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। दर्शकों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर आए होते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।